Hello everyone, welcome to my channel creative housewife. इस वीडियो में हम purani jeans से एक स्कर्ट बनाएंगे जो कि तीन से लेकर पाँच साल तक के बच्चे को आ जाएगी और कुछ आपके बच्चे की हेल्थ पे डिपेंड करता है। और जैसे कि आप जानते हो स्कर्ट है तो स्कर्ट आप तीन साल के बच्चे को पहनाओगे तो वही है, थोड़ा लॉन्ग में आएगा और पाँच साल के बच्चे के बच्चे को पहनाओगे तो वो थोड़ा शॉर्ट में आएगा। तो लेंथ से हमें ज़्यादा लेना देना नहीं होता, कमर से हमें लेना देना है। तो कमर में भी यहाँ पे कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी क्योंकि यहाँ हम कमर में इलास्टिक डालने वाले हैं जो कि फ्लेक्सिबल रहेगा। तो इसीलिए तीन से पाँच साल के बच्चे को इजीली ये स्कर्ट आ जाएगा। तो उसके लिए सबसे पहले हम अपनी purani jeans का ये बॉटम वाला एरिया कट करके निकाल देंगे क्योंकि मोटा कपड़ा इकट्ठा हो गया था तो इसको उधेड़ने से अच्छा हम काट के निकाल दें। और उसके बाद यहाँ से भी इसे सीधा सीधा कट कर लेंगे। ये देखिए सीधा सीधा हम कट करेंगे। ये करने के बाद हम यहाँ से इसे हम खोलेंगे, ये सिलाई में खोल देनी है। और आप ध्यान दीजिए कि जिस तरफ एकदम सीधी सिलाई लगी होगी वो साइड हमें खोलनी है, जिस तरफ थोड़ी तिरछी सिलाई होगी यानी कि जीन्स की जिस तरफ पॉकेट होगी ना वो वाली साइड से हमें जीन्स को उधेड़ देना है। और ये जो दूसरी वाली टांग है इसे भी यहाँ से सिलाई खोल लेंगे। अब देखिए जो बीच वाली सिलाई है इसके इस तरफ हम नाप के देखेंगे कितना आ रहा है, तो सेवन पॉइंट टू आ रहा है, मतलब सवा सात इंच के लगभग। तो उतना ही निशान हम लगा लेंगे, सीधा सीधा एकदम एकदम सीधा सीधा निशान लगाएंगे ताकि एकदम सीधी पट्टी हमारी कट के आए। और देखिए सिलाई के एक तरफ सेवन पॉइंट टू के करीब कपड़ा आपका निकला है तो इसे हम काट के निकाल लेंगे। और आप ध्यान दीजिएगा कि आप जब दूसरी तरफ नापेंगे ना तो वो हिस्सा थोड़ा ज़्यादा होगा। जैसे कि अब आप देखेंगे, ये देखिए दूसरी तरफ वाला एरिया, देखिए मैं यहाँ पे नाप रही हूँ तो मेरा आठ इंच आ रहा है, तो आठ इंच पे मैंने निशान लगा लिया। तो आपने देखा सिलाई के एक तरफ सेवन पॉइंट टू इंच के करीब आया और एक तरफ एट इंच के करीब। तो ये वाला जो नाप है वो आपका, आप किसकी जीन्स ले रहे हो, जेंट्स जीन्स है, लेडीज़ जीन्स है, मतलब जिस साइज़ की भी जीन्स है उसके हिसाब से ही निकलेगा ये। तो आप जितना ज़्यादा से ज़्यादा आप निकालिए, जितना निकलता है उतना निकाल लीजिए, क्योंकि आ, स्कर्ट में आपका जो लेंथ होगा वो ज़्यादा मैटर नहीं करता। अगर आपको बड़ा लगे तो आप नीचे से ज़्यादा फोल्ड कर दीजिए, छोटा लगे तो आप लेयरिंग कर सकते हो और उसको लेंथ बढ़ाने के लिए कोई लेस लगा सकते हो या फिर जीन्स के कपड़े को ही बॉर्डर बना के पट्टी की तरह जोड़ के उसकी लेंथ बढ़ा सकते हो। तो जितना भी कपड़ा आपका निकलता है उतना निकाल लीजिए। अब जैसे यहाँ पे मैं आठ इंच वाली ये जो पट्टी अभी कट कर रही हूँ इसे मैं बेल्ट में जोड़ूंगी जिसमें कि हम इलास्टिक डालेंगे। और जो ये नीचे का सेवन पॉइंट टू इंच का जो चौड़ाई का मेरा एरिया निकला है, ऐसे ही ये मैंने दो पट्टियाँ और कट कर ली है, देखिए दूसरी टांग से, जिससे कि मैं स्कर्ट का घेरा बनाऊंगी जिसमें कि हम प्लीट्स डालेंगे। तो अभी के लिए इनको हम आपस में जोड़ेंगे। ये जो तीन पट्टियाँ मैंने कट की हैं, आप चौथी निकालते हो तो चौथी भी निकाल लीजिए, क्या होगा कुछ नहीं, आपका घेरा ज़्यादा आएगा, अच्छा लगेगा। इस तरीके से सेवन पॉइंट टू इंच की पट्टी को देखिए मैंने आपस में जोड़ लिया है और बीच में से कपड़े को चीरते हुए भी सिलाई लगा ली है ताकि एक ही जगह मेरा कपड़ा मोटा ना हो। अब दूसरी साइड भी देखिए मैं जोड़ रही हूँ, तो इस तरीके से रख के हम जोड़ लेंगे। अगर आप बिगनर्स हैं तो आप ध्यान दीजिएगा कि कपड़े की जो सीधी साइड है वो अंदर की तरफ आमने सामने है।
ये देखिए, इस तरीके से चीरते हुए जब आप यहाँ साइड साइड में भी सिलाई लगा लेंगे दोनों तरफ तो एक ही जगह कपड़ा मोटा नहीं होगा। तो इस तरीके से आप कर लीजिए और एक लंबी लंबी सी पट्टी तैयार कर लीजिए। कौन सी पट्टी? जो हमने 7.2 इंच की काटी थी वो वाली। अब देखिए यहाँ से इसे हम सिल के फोल्ड कर लेंगे। ज़रूरी नहीं है कि आप दो बार फोल्ड करके और फिर सिलाई लगाएं, सिंगल फोल्ड पे ही सिलाई लगा दीजिए। अब देखिए इस पट्टी पे दो दो इंच के डिफरेंस पे हम एक मार्क करेंगे। सारी पट्टी की लंबाई पे हम ये मार्क कर लेंगे। पट्टी की लंबाई मैटर नहीं करती, आप ध्यान दीजिएगा। क्यों? क्योंकि हम प्लेट्स दे रहे हैं, जितनी ज़्यादा प्लेट्स होंगी उतना अच्छा लगेगा। अगर कब आपके पास बहुत लंबी पट्टी आती है तो आप दो दो इंच के बजाय ढाई ढाई इंच यानी कि टू पॉइंट फाइव इंच पे ये निशान दीजिएगा। तो अभी दो दो इंच पे मैं ये निशान दे रही हूँ और आप देखिए किस तरीके से इन पट्टियों को हम प्लीट्स में कन्वर्ट कर रहे हैं। तो इन्हें बॉक्स प्लीट कहा जाता है, तो बॉक्स प्लीट हम यहाँ पे दे रहे हैं। देखिए एक दूसरे की तरफ इनका मुंह है और अब ध्यान दीजिए कि कपड़े की उल्टी तरफ से, ये देखिए कपड़े की उल्टी साइड है ये, और एक प्लीट मैंने इस तरफ दी और यहाँ से दूसरी तरफ। प्लीट एकदम सीधी रहे इसका हम ध्यान रखेंगे और प्लीट्स का रुख एक दूसरे की तरफ हो इसका भी हम ध्यान रखेंगे। तो ये प्लेट आप दो इंच पे जैसे मैंने यहाँ पे दी है, अगर आपकी पट्टी ज़्यादा लंबी निकलती है, लाइक मैंने यहाँ तीन कलियों को एक साथ जोड़ा है ना, तीन पट्टियों को आपस में जोड़ा है, अगर आप चार पट्टियों को जोड़ रहे हो तो ढाई इंच की प्लेट ये दे दीजिए और लंबी हो जाएगी तो तीन इंच की प्लेट, या फिर आप घनी घनी प्लेट्स दे सकते हो छोटी छोटी, या फिर नॉर्मल जो चुन्नटें होती हैं वो दे सकते हो। आपके पास बहुत सारे ऑप्शन हैं। आपको अगर नहीं समझ में आता है तो हर टाइप की स्कर्ट और हर टाइप की फ़्रॉक की वीडियोस देखने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि आगे आगे मैं इसी तरह की और भी वीडियोस लेके आऊँगी, चाहे वो purani jeans से बनानी हो या थान के कपड़े से। तो ये देखिए आपने जिस तरीके से देखा, ये मेरी प्लेट्स इस तरीके से बन के आई है जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं। और जो आठ इंच चौड़ी वाली पट्टी थी इसे मैं यहाँ से फोल्ड करूँगी और आप फोल्ड मैंने यहाँ कम किया है क्योंकि मेरे पास ये पतली इलास्टिक है। अगर आपके पास थोड़ी चौड़ी इलास्टिक है तो आप ज़्यादा फोल्ड कीजिए। और यहाँ पे इलास्टिक की लंबाई मेरे पास बाईस इंच है, जो कि तीन से लेके पाँच साल के बच्चे को एकदम सही आएगा। तीन साल के बच्चे में अगर आपका बच्चा थोड़ा वीक है तो आपको थोड़ा सिलते वक्त ज़्यादा दबा देना है। लास्ट की जो हम सिलाई मारेंगे ना उसमें हमें थोड़ा ज़्यादा दबा देना है बस, तो इतना ही हमें करना है। तो अभी के लिए देखिए यू पिन की हेल्प से या फिर सेफ्टी पिन, बॉब पिन, किसी की भी हेल्प से इलास्टिक मैंने इसके अंदर डाल ली है और यहाँ किनारे किनारे पे इलास्टिक को पकड़ते हुए हम सिलाई लगाएंगे। अब सिलाई लगाने के बाद एक बार इसे स्ट्रेच करेंगे अच्छे से, तो ये कपड़ा जो है इक्वल स्प्रेड हो जाएगा। तो इस तरीके से आप इसे छोड़ सकते हैं या तो फिर चाहें तो बीच में इलास्टिक की एक सिलाई भी लगा सकते हैं। तो क्योंकि मेरी यहाँ इलास्टिक पतली वाली है तो इसलिए मैं ऐसे ऐसे ही छोड़ रही हूँ। अब इस पीस के साथ हमने जो प्लेट्स दी थी उस वाले पीस को अटैच करेंगे। देखिए सीधी साइड जीन्स की जो है अंदर की तरफ है, आमने सामने, इस चीज़ का आप ध्यान रखिएगा।
क्योंकि बिगनर्स होते हैं ना तो समझ में नहीं आता कि किस तरीके से इसे रख के सिलें। तो अब इन दोनों को आपस में रख के सिल लेंगे, जोड़ दे देंगे। हो सकता है कि जो आपने प्लेट्स दी हैं वो इसके बराबर नहीं आए, थोड़ी छोटी बड़ी आए, तो उसके ज़्यादा आएगा तो एक प्लेट्स और एक्स्ट्रा दे दीजिएगा, ज़बरदस्ती घुसा दीजिएगा, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। और ज़्यादा लगे तो कट करने से अच्छा आप ज़बरदस्ती एक बड़ी प्लेट उसके अंदर घुसा दें, आ, मतलब एडजस्ट कर दें।
तो ये देखिए आपस में दोनों पीसेस को जोड़ने के बाद इस तरीके से स्कर्ट आ गई है आपकी। आपको कुछ नहीं करना है, बस यहाँ पे एक सीधी सिलाई लगा देनी है। तो जैसा कि मैं कह रही थी, हो सकता है आपका बेबी थोड़ा वीक हो जाए, बच्चे दुबले पतले भी होते हैं, तो फिर आपको क्या करना है, इस सिलाई को थोड़ा और पकड़ के लगा देना है, थोड़ा और ज़्यादा पकड़ के लगा देना है। तो ये देखिए इस तरीके से ये हमारी स्कर्ट आ गई है। अब ये स्कर्ट थोड़ी सुनी सुनी आपको लग रही है, मुझे तो लग रही है। तो उसके लिए ये देखिए मैंने साढ़े छः बाय साढ़े आठ इंच चौड़ी एक पट्टी ली है। थोड़ा सा कम ज़्यादा होगा तो चलेगा, ज़्यादा फ़र्क कोई नहीं पड़ता। और इसे इस तरीके से लंबाई वाली तरफ से मैंने फोल्ड किया और यहाँ पे सिलाई लगा दी। तो जहाँ मैंने मार्किंग किया वहीं पे हम सिलाई लगाएंगे, बीच का जो हिस्सा होगा वहाँ पे सिलाई नहीं लगाएंगे। अब इस सिलाई को सेंटर में लेके आएंगे, आपस में इस तरीके से फैलाएंगे ताकि एक ही जगह कपड़ा ज़्यादा मोटा ना हो। ये सिर्फ हम इसलिए कर रहे हैं क्योंकि जींस का कपड़ा मोटा होता है। अब दोनों किनारियों को इस तरीके से सिलाई लगा के बंद कर लेंगे। दोनों तरफ से सिलाई मारी है मैंने, ये स्किप हो गया मुझसे, लेकिन दोनों तरफ सिलाई मार के बंद कर लिया। और जो बीच का हिस्सा हमने छोड़ा था वहाँ से इस बो को पलट लिया है, जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं। इसके कॉर्नर को मैंने इस सीज़र से निकाल लिया अच्छे से।
अब ये जो हमारे पास बॉक्स आया, इसकी लंबाई की तरफ से बीच में एकदम हाफ करके जो हमारे पास निशान आएगा वहाँ पे हम सुई धागे की हेल्प से कच्चा टांका ले लेंगे। और कच्चा टांका लेने के बाद इसे जब मैं आपस में इस तरीके से खींचूंगी तो ये देखिए बहुत प्यारा सा हमारा ये बो बन के आ जाएगा। इसे हम पक्का कर लेंगे और बीच में चाहें तो आप कोई फैंसी बटन, अब जैसे मैं यहाँ पे एक सिंपल सा बटन लगा रही हूँ, तो आप लगा सकते हैं। और इस तरीके से इस बो को हम यहाँ पे अटैच कर देंगे। तो देखिए हमारी स्कर्ट का लुक कितना चेंज हो गया और बहुत ही अच्छी हमारी स्कर्ट लग रही है। तो वीडियो आपको कैसी लगी ज़रूर बताइएगा, अच्छी लगी हो या हेल्पफुल रही हो आपके लिए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। हो सके तो लाइक शेयर कमेंट कर दीजिएगा और बेल आइकन को हिट कर लीजिएगा। साइड में एक घंटे का निशान होगा उसे भी दबा लीजिएगा, जिससे कि मैं जब भी वीडियोज़ अपलोड करूँगी तो नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेंगी। और इसी तरीके की और वीडियोज़ के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो मिलती हूँ जल्दी एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए thank you and bye bye.